यहां पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉस कर लें और फिर यह जो संटेंस दिये हुए हैं इसको आप ट्रांसलेट करने की कोशिश करें और राइट, so now I'm going to display the answer in English Hello friend, I am Muhammadullah from Kudu's English so in this video we're going to watch a small conversation between Channu and Munnu so I have given it a name, chit chat with Channu Munnu so let's see this is Channu here he'll say something which will be displayed here in Hindi and this is Munnu he'll reply to Channu which will be displayed here now before I display you the answer I suggest you to pause your video and try to translate it by yourself this will help you a lot in learning BLEVE में ये है चुणू ये यहां पर कुछ कहेगा जो Hindi में यहां पर डिस्पले किया जाएगा और ये है मुनू मुनू चुणू को जवाब देगा जो यहां पर हिंदी में डिस्पले होगा और यहां पर इंग्लिश में आपको आंसर उसका टांसलेशन डिस्पले किया जाएगा लेकिन इंग्लिश में टांसलेशन देखने से पहले मैं आपको मश्विरा दूँगा कि जो यहां पर हिंदी में डिस्पले होगा उसको आप पहले खुद से ट्राइ करें इंगलिश में ट्रांसलेट करने की इसे आपको बहुत फायदा होगा बलेव में बहुत फायदा होगा पहले आप खुद से ट्राइ करें उसके बाद यहां पर आकर आंसर देखें तो अपनी वीडियो हिंदी में डिस्पले होने के बा यार मैं दवा ले रहा हूं लेकिन ये काम नहीं कर रही है चुनु कहता है कि यार मैं दवा ले रहा हूं लेकिन ये काम नहीं कर रही है तो मुनु उस क्या कहता है चिंता मत कर एक दो दिन में बुखार उतर जाएगा this is what Munnu replies यार मैं दवा ले रहा हूं लेकिन ये काम नहीं कर रही है चिंता मत कर एक दो दिन में बुखार उतर जाएगा now I request you to pause your video here for a while and try to translate these Hindi sentences by yourself alright यहां पर वीडियो को थोड़ी दिर के लिए pause कर ले और फिर यह जो sentence दिये हुए हैं इसको आप translate करने की कोशिश करें alright so now I'm going to display the answer in English dear I'm taking medicine but it's not working यार मैं दवा ले रहा हूं लेकिन यह काम नहीं कर रही है English में बोलेंगे dear I'm taking medicine but it's not working चिंता मत कर एक दो दिन में बुखार उतर जाएगा so in English don't worry in a day or two fever will go down don't worry in a day or two fever will go down चिंता मत कर एक दो दिन में बुखार उतर जाएगा don't worry in a day or two fever will go down तो यह है एक छोटी सी conversation चुन्नू और मुन्नू के बीच में अगर हम English 90 दिन में सीखने की कोशिश करेंगे तो हम कभी नहीं सीख पाएंगे हम छोटे छोटे से फ्रेज छोटे छोटे से वर्ड वो खैब और एक छोटी सी conversation अगर हम यह सब करते हैं रोजाना थोड़ी देर के लिए without making much effort अगर हम यह सब करते हैं थोड़ी देर के लिए थोड़ा थोड़ा सा तो हम एक साल के अंदर-अंदर English में fluent हो सकते हैं यही सबसे best तरीका है आराइट तो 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 देख लिए